तो गाइस अगर आपका व्हाट्सएप अकाउंट बैन हो गया और आपको कुछ इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, this account is not allowed to use WhatsApp due to spam, कुछ इस तरह की जो प्रॉब्लम देखने को मिल रही है व्हाट्सएप में, जिस वजह से आप व्हाट्सएप को यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे, जान लेते हैं किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं।
प्रॉब्लम ये आ रही है व्हाट्सएप में, तो चलिए जान लेते हैं किस तरह से आप इसे ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। अगर आपके पास कोई और ब्राउज़र है आप उसे भी ओपन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है व्हाट्सएप सपोर्ट, ये आपको सर्च कर लेना है व्हाट्सएप सपोर्ट। उसके बाद फर्स्ट नंबर पे आपको वेबसाइट देखने को मिलेगी, आपको इस पर क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा व्हाट्सएप मैसेंजर सपोर्ट, नीचे कॉन्टैक्ट अस की लिंक देखने को मिलेगी, आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप का फॉर्म ओपन हो जाएगा, खुल जाएगा। तो आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है जो भी बैन हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आपको ईमेल डाल देनी है, कंफर्म कर देनी है जो भी आपके पास में हो। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना ऑपरेटिंग सिस्टम सेलेक्ट करना है, एंड्रॉयड, आईफोन। तो ज़्यादातर लोग एंड्रॉयड यूज़ करते हैं, आईफोन यूज़ करते हैं, और डेस्कटॉप जो भी हो वो आप सेलेक्ट कर देना। मेरा एंड्रॉयड है तो मैंने सेलेक्ट कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी प्रॉब्लम के बारे में लिख देना है, तो मैं यहाँ पे इसे फिल कर देता हूँ। तो मैंने मोबाइल नंबर डाल दिया है, ईमेल भी डाल दी है और यहाँ पे अपना एंड्रॉयड भी सेलेक्ट कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी प्रॉब्लम के बारे में लिख देना है। तो यहाँ पे आपको अपनी प्रॉब्लम के बारे में अपने मन से लिखना है और अगर आपको कुछ समझ नहीं आता जो मैंने लिखा है वही आपको लिख देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नेक्स्ट स्टेप, और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। सेंड क्वेश्चन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेंड क्वेश्चन पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो रिक्वेस्ट है वो चली जाएगी व्हाट्सएप टीम के अंदर और आपका जो अकाउंट है वो 24 घंटे के अंदर फिर से चालू हो जाएगा। पर आपको एक बात का ज़रूर ध्यान रखना है, आपको जी बी व्हाट्सएप या किसी और WhatsApp third party WhatsApp app का यूज़ नहीं करना है। आपको ऑफिशियल व्हाट्सएप का यूज़ करना है। आप व्हाट्सएप का यूज़ कर सकते हैं, आप व्हाट्सएप बिजनेस का यूज़ कर सकते हैं, पर आपको किसी भी तरह के थर्ड पार्टी व्हाट्सएप ऐप का यूज़ नहीं करना है। अगर आप करेंगे तो आपका अकाउंट फिर से बंद हो जाएगा। तो मिलते हैं 24 घंटे के बाद। तो गाइस 24 घंटे पूरे हो चुके हैं। तो अब आपको क्या करना है, अगर आपके पास व्हाट्सएप नहीं है तो आपको व्हाट्सएप को इंस्टॉल कर लेना है। आपको चले जाना है गूगल प्ले स्टोर पे, व्हाट्सएप को आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो मेरा ये ऑलरेडी इंस्टॉल है तो आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, उसके बाद इस बटन पे क्लिक करना है, एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है, अलाउ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको यस कर देना है। जैसे आप यस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये वेरीफाई हो जाएगा। कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है, कंटिन्यू करना है, अलाउ अलाउ अलाउ। और यहाँ पे अगर आपने अपनी चैट का बैकअप बना के रखा है तो आपको उसे रिस्टोर कर लेना है।
तो यहाँ पे थोड़ा आपको वेट करना होगा और अगर आपने चैट का बैकअप बना के नहीं रखा होगा तो आपकी चैट जो है डिलीट हो जाएगी। तो मैंने बैकअप बना के रखा था, तो ये हो चुका है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है और इसे मैं स्किप कर दे रहा हूँ। और इसके बाद हमारा जो व्हाट्सएप है वो चालू हो जाएगा। तो देख सकते हैं हमारा जो व्हाट्सएप है सक्सेसफुली चालू हो चुका है 24 घंटे के बाद। तो कुछ इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो आई होप गाइस आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।